हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का Library Science Special Classes में। और आज का जो टॉपिक है वो है evolution of modern education system, यानी कि आधुनिक शिक्षा प्रणाली का क्रमागत विकास। किस प्रकार से आधुनिक शिक्षा प्रणाली का विकास हुआ है, इन सब के बारे में मैं आपको इस वीडियो के थ्रू बताऊंगी। तो देखिए, मैं खास करके इसमें मैं उन्हीं कमीशंस के बारे में आपको बताऊंगी जिनसे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। बहुत सारे अननेसेसरी ऐसे कमीशंस हैं, ऐसी रिपोर्ट्स हैं जिनको मैं बिल्कुल भी, ए, हमने जो है स्किप कर दिया है, जिससे आपका समय वेस्ट ना हो और हम उन इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट कमीशंस के बारे में हमको पता चल जाए जो कि हमारे एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। अब अब हम बात कर रहे हैं क्योंकि आधुनिक शिक्षा प्रणाली का, यानी कि क्या है, भारत में उच्च शिक्षा का इतिहास जो है वो काफ़ी पुराना रहा है। ये अगर बात करें तो 19वीं शताब्दी से जब, अ, वायसराय ला-, लॉर्ड मैकाले ने अपनी कुछ रिकमेंडेशन रखी थी अंग्रेजी राज्य की स्थापना के बाद, यानी कि 1857 में कलकत्ता में, मुंबई तथा मद्रास विश्वविद्यालय जो यूनिवर्सिटीज़ थी उनकी स्थापना करते समय तत्कालीन लंदन विश्वविद्यालय के, अ, जो कुछ वहाँ के उन्होंने कुछ रूल्स वगैरह, कुछ मॉडल्स वगैरह, कुछ नमूने वगैरह, सैंपल वगैरह लिए थे, जिसके बेसिस पे वो चाहते थे कि भारत में भी एक मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम को अपनाया जाए। तो उसी के अंतर्गत ही कई ऐसे, देखिए एग्जाम में पूछा जाता है कि एक चार्टर एक्ट, चार्टर अधिनियम से रिलेटेड भी एग्जाम में क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हैं। चार्टर एक्ट जो है वो आया था सन 1813 में, यानी कि 1813 में। इस समय क्या हुआ था कि ब्रिटिश जो लोग थे वो भारत में साइंटिस्ट ज्ञान का, यानी कि वैज्ञानिक ज्ञान का प्रसार करने के उद्देश्य से, यानी कि एक साइंटिफिक, अ, जो है, मतलब वो चाहते थे कि एक ऐसा साइंटिफिक, अ, जो है, अ, एजुकेशन सिस्टम इसका प्रचार प्रसार किया जाए, उसका डेवलपमेंट हो, तो उसको जो है डेवलप करने के लिए उस पर्पस से इन्होंने क्या किया, जो ईसाई मिशनरीज वगैरह थे उनको अपने देश में को देश में अपने धर्म का प्रचार करने की क्या करी गई, परमिशन दी गई। उस वक्त 1817 में क्या हुआ, कलकत्ता में एक हिंदू कॉलेज को क्या किया गया, इस्टेब्लिश किया गया, जो बाद में 1855 में एक प्रेसिडेंसी कॉलेज बना और 2010 में कि ये जो प्रेसिडेंसी कॉलेज जो था वो क्या बन गया, विश्वविद्यालय के रूप में इस्टेब्लिश हो गया। यानी कि यानी कि 1817 में जो एक हिंदू कॉलेज बनाया गया था, कहाँ पे बना था हिंदू कॉलेज? कलकत्ता में बना था, जो कि बाद में क्या हो गया 1855 में यानी कि 1855 में किस नाम से जाना जाने लगा? प्रेसिडेंसी कॉलेज के नाम से जाना जाने लगा। और वही कॉलेज जो है वो बाद में 2010 में क्या बन गया, एक प्रेसिडेंसी यूनिवर्सिटी बन गया था। ये किस एक्ट के अंतर्गत आया था? ये सारी इवेंट्स किस एक्ट के अंतर्गत हुई थी? ये सारी इवेंट्स हमारी चार्टर एक्ट के अंतर्गत हुई थी। अब इस जो ये जो रिपोर्ट थी, इस रिपोर्ट की क्या विशेषताएं थी? तो इस रिपोर्ट के आधार पर क्या हुआ, उस समय के जो गवर्नर जनरल थे जिनका नाम था लॉर्ड विलियम, इन्होंने 1837 में इंग्लिश को सरकारी भाषा का दर्जा दिया था, ठीक है, जिसके अनुसार अब सरकारी नौकरियों को प्राप्त करने के लिए इंग्लिश लैंग्वेज को क्या कर दिया गया, उसको कंपलसरी बना दिया गया था। हालांकि इस पहल को मुख्य रूप से प्राथमिक यानी कि जो प्राइमरी और जो सेकेंडरी एजुकेशन थी उस पर भी निर्देशित किया गया था, यानी कि उस पर भी अटेंशन दिया गया था। उसके बाद में जो दूसरा आता है हमारा कमीशन, जैसे कि वुड डिस्पैच। अब ये वुड डिस्पैच ये क्या है और ये कब आया था और ये कब इस्टेब्लिश हुआ था, तो इसके बारे में हम जान लेते हैं। जो वुड डिस्पैच है ये 1854 में स्थापित किया गया था। अब इसका पर्पस क्या था, ये क्या है, इसके बारे में जानते हैं। ये एक हायर एजुकेशन में के विषय में पहली नीति थी, यानी कि हायर एजुकेशन की जो अगर फर्स्ट जो है पॉलिसी की बात की जाए तो वो थी वुड डिस्पैच। इसको ब्रिटिश भारत में इंग्लिश एजुकेशन का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। हो सकता है एग्जाम में ये पूछ लिया जाए कि अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा या फिर मैग्ना कार्टा क्या है, तो ये क्या है, ये एक ब्रिटिश भारत में अंग्रेजी शिक्षा यानी कि इंग्लिश एजुकेशन का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। इसको ही वुड डिस्पैच कहा गया है और जिसका नाम किसके बेस पे रखा गया था, सर चार्ल्स वुड के नाम पर भी जाना जाता है, जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल के क्या थे, अध्यक्ष थे। इसमें सरकार से अब इस जो वुड डिस्पैच था इसमें क्या हुआ, उस समय जो गवर्नमेंट थी उसने कहा कि जो प्राइमरी एजुकेशन है और जो यूनिवर्सिटी एजुकेशन है उस पर क्या किया गया, फोर्स दिया गया, उस पर बल दिया गया, उस पर अटेंशन देने की बात की गई। वुड डिस्पैच ने धर्मनिरपेक्षता के आधार पर यूरोपीय ज्ञान का प्रचार एवं प्रसार करने के लिए कुछ ग्रांट्स वगैरह उसकी रिकमेंडेशन रखी, यानी उन्होंने कहा कि अगर हम एजुकेशन का प्रचार एवं प्रसार करना चाहते हैं तो हमें कुछ ग्रांट भी करनी पड़ेगी। तो इसने तो इससे क्या हुआ कि जो एजुकेशन का जो अनुदेश था, यानी कि जो शिक्षण का जो पर्पस था वो क्या हुआ, उसका माध्यम हायर एजुकेशन के लिए इंग्लिश और निचले स्तर पर यानी कि जो लोअर लेवल था उसके लिए मातृभाषा यानी कि जो हमारी मदर टंग होगी उसको रिकमेंड करने की बात कही गई। मतलब अगर हम इसके दूसरे शब्दों में हम बात करें तो वुड डिस्पैच था, जो वुड डिस्पैच था उसमें क्या हुआ, यानी कि जो मैग्ना कार्टा था उसमें ये डिसाइड किया गया कि अगर हमें हायर एजुकेशन लेनी है तो हायर एजुकेशन के लिए इंग्लिश लैंग्वेज को कंपलसरी कर दिया। और उन्होंने कहा कि जो लोअर लेवल के ऊपर अगर हम बात करें तो लोअर लेवल में इन्होंने क्या किया, जो भी हमारी अपनी मदर टंग होगी उसको उसको उन्होंने रिकमेंड कर दिया। उन्होंने कहा कि हाँ ठीक है, आप जो है अगर लेवल मतलब लो लेवल पे अगर आप बात कर रहे हैं तो वहाँ पे आप अपने मदर टंग में काम करिए, उस लेवल पे अपनी एजुकेशन प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको विश्वविद्यालय यानी कि यूनिवर्सिटी यानी कि हायर लेवल के एजुकेशन प्राप्त करनी है तो उसके लिए आपको इंग्लिश लैंग्वेज का के बारे में जानकारी होना बहुत ही ज़रूरी है। तो इस प्रकार से ये जो एक डॉक्यूमेंट तैयार किया गया उसको क्या उसको क्या कहा गया, उसको मास एजुकेशन की दिशा में एक बहुत ही मजबूत पिलर के रूप में, एक बहुत ही बड़ा स्टेप के के रूप में इसको माना जाता है। इस नीति के अंतर्गत क्या हुआ, 1857 में जो ब्रिटिश भारत में मद्रास, कलकत्ता और बम्बई तीन यूनिवर्सिटीज़ की स्थापना की गई। देखिए याद रखिएगा 1857 में इस नीति के अंतर्गत यानी कि वुड डिस्पैच नीति के अंतर्गत क्या हुआ था, ब्रिटिश में ब्रिटिश भारत में मद्रास, कलकत्ता और बम्बई में तीन यूनिवर्सिटीज़ की स्थापना की गई थी। अब जो नेक्स्ट है कमीशन आता है वो है हमारा हंटर आयोग। इससे एग्जाम में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस ज़रूर से ज़रूर आते ही आते हैं, तो इसको बहुत ही ध्यान से आप पढ़िएगा और सुनिएगा। और अगर वीडियो आपको कैसा लग रहा है ये ज़रूर से ज़रूर बताएं। तो हंटर कमीशन जो है वो कब आया था? हंटर कमीशन आया था 1882 एवं 83 में। इसमें क्या था, इसमें जो प्राइमरी एजुकेशन और हायर एजुकेशन को क्या किया गया, अलग-अलग सेपरेट सेपरेट कर दिया गया। यानी कि उनका ये कहना था कि जो प्राइमरी एजुकेशन है उसको अलग रखिए और जो हायर एजुकेशन है उसको आप अलग रखिए, यानी कि इन दोनों को अलग-अलग रखने की बात पर बल दिया गया। इसमें ये बात कही गई कि कॉलेज के एफिलिएशन की बात की कही गई, यानी कि जो हर एक सिटी में, हर एक प्रांत में, हर एक स्टेट में बहुत सारे स्कूल कॉलेजेस होते हैं, तो कॉलेजेस को यूनिवर्सिटी से एफिलेट करने की बात की गई। देखिए, कभी भी एग्जाम में पूछा जाए कि हंटर कमीशन की विशेषता एक हिसाब से अगर पूछी जाए तो क्या थी, यानी कि कॉलेज के जो एफिलिएशन की बात थी, यूनिवर्सिटी से एफिलिएट करने वाली बात थी, वो किस आयोग के अंतर्गत आई थी? हंटर आयोग के अंतर्गत आई थी। तो इस मतलब कि जब यूनिवर्सिटी को यानी कि कॉलेजेस को किसी यूनिवर्सिटी के द्वारा एफिलिएट कर दिया जाएगा तो इसका पर्पज़ ये था कि जब ऐसा हो जाएगा तो उच्च शिक्षा का एक स्टैंडर्ड डिसाइड हो जाएगा। ठीक है, तो यानी कि हायर एजुकेशन को एक स्टैंडर्ड प्रोवाइड करने के लिए हंटर कमीशन ने, जो कि 1882 एवं 83 में आया था, उस पे एजुकेशन पे क्या दिया गया, फोर्स किया गया, बल दिया गया, कहा गया कि जो है इसको रिकमेंड किया गया। साथ ही इसका जो दूसरा फीचर है वो क्या है कि इस आयोग ने यानी कि इस कमीशन ने सरकार को महिला शिक्षा पर भी बल देने के लिए कहा। लॉर्ड कर्जन ने उच्च शिक्षा यानी कि हायर एजुकेशन के महत्व को समझते हुए 27 जनवरी 1902 यानी कि 1902 को भारतीय विश्वविद्यालय आयोग की नियुक्ति की। उसके बाद में 1905 में जो बंगाल का जो डिवीज़न हो गया, उसके बाद में स्वदेशी राष्ट्रवादी नेताओं द्वारा एक नेशनल एजुकेशन काउंसिल की स्थापना की गई, जिससे क्या हुआ, कई संस्थान आरंभ किए गए, जिसमें जिनमें एक एक जो है हमारे इंडिपेंडेंस के बाद जादवपुर विश्वविद्यालय के रूप में विकसित हुआ। उसके बाद में क्या हो गया कि श्री जो रविन्द्रनाथ टैगोर जी थे, इन्होंने हमारी राष्ट्रीय भाषाओं के विकास के साथ-साथ भारतीय परंपराओं एवं संस्कृति के ज्ञान एवं प्रचार एवं प्रसार के लिए एक शांति निकेतन नामक एक शिक्षा केंद्र की स्थापना की। देखिए, एग्जाम में कोई भी एग्जाम हो, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी ये पूछा जा सकता है कि शांति निकेतन नामक ये इसकी स्थापना किसने की थी? इसकी स्थापना जो है श्री रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने की थी। किस लिए की थी? राष्ट्रीय भाषाओं के विकास के साथ-साथ भारतीय परंपराओं एवं संस्कृति के ज्ञान के प्रचार एवं प्रसार के लिए शांति निकेतन नामक एक शिक्षा केंद्र यानी कि एजुकेशन सेंटर की स्थापना की गई, जो कि बंगाल के बीरभूम जिले में स्थित है। उसके बाद में क्या हुआ कि 1910 में श्री गोपाल कृष्ण गोखले ने जो है क्या किया, उन्होंने भी एजुकेशन सिस्टम को बढ़ावा देने के लिए, उसके प्रचार एवं प्रसार के लिए कुछ रिकमेंडेशंस दी। उन्होंने कहा कि जो विद्यालय हैं यानी कि जो स्कूल्स हैं उनको विश्वविद्यालय यानी कि यूनिवर्सिटीज़ के प्रबंधन से यानी कि उनके मैनेजमेंट से क्या कर दिया जाए, फ्री फ्री कर दिया जाए, और इसका जितना भी मैनेजमेंट है वो सरकार के द्वारा यानी कि गवर्नमेंट के द्वारा इसको मैनेज किया जाए। सिंपल वर्ड में अगर हम बात करें तो गोखले जी का कहना ये था कि जो स्कूल वगैरह, जो छोटे स्कूल वगैरह हैं, उनको इसको जो यूनिवर्सिटी से, यानी यूनिवर्सिटी उनके ऊपर होल्ड करती थी, जो स्कूल कॉलेजेस, जो एफिलिएशन वाली बात हुई थी, जो हंटर कमीशन के अंतर्गत बात हुई थी, तो उसमें क्या किया गया कि उन्होंने कहा कि जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो उनके ऊपर उन, उन स्कूल और कॉलेजेस पे क्या करता है, अपना होल्ड किए हुए हैं, तो उनको फ्री कर दिया जाए और इसका जितना भी अरेंजमेंट है वो गवर्नमेंट खुद अपने द्वारा करे। तो इसके बाद में क्या हुआ कि सन आ, मतलब 1913 में गवर्नमेंट की ए, गवर्नमेंट की एक शिक्षा नीति में ये अनुशंसा की गई, यानी कि ये रिकमेंडेशन रखी गई कि प्रत्येक प्रांत यानी कि हर स्टेट के लिए एक अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ की क्या किया जाए, इस्टेब्लिशमेंट किया जाए, यानी कि हर स्टेट में कुछ अलग-अलग यूनिवर्सिटी हो, जिससे क्योंकि क्या होता है हर एक स्टेट में अलग-अलग कॉलेजेस होते हैं, बहुत सारे कॉलेजेस होते हैं। अगर बहुत सारे कॉलेजेस का जो है हर पूरे देश के कॉलेजेस का अगर आप किसी पर्टिकुलर एक ही दो यूनिवर्सिटी के ऊपर भार डाल देंगे तो वो बहुत ज़्यादा प्रेशर वाला काम हो जाएगा। तो इसलिए उन्होंने ये बात बोली कि हर एक प्रांत में, हर एक स्टेट में अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ को इस्टेब्लिश कर दिया जाए, जिसके द्वारा जिसका परिणाम क्या हुआ कि 1917 में जो गवर्नमेंट थी इन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय की स्थिति और संभावनाओं के बारे में, यानी कि वहाँ की क्या स्थिति है, कलकत्ता जो यूनिवर्सिटी थी उसकी क्या पोजीशन है, वो कैसे काम कर रही है, उसमें क्या क्या उसकी मतलब संभावनाएँ हैं, यानी कि क्या रिकमेंडेशंस हैं, इन सब के बारे में जानने के लिए इन्होंने एक नए कमीशन का जो है को इस्टेब्लिश किया, जिसका नाम था सैडलर आयोग, यानी कि सैडलर कमीशन, जिसकी अनुशंसाओं पे यानी कि इनके रिकमेंडेशन पर क्या किया गया, राष्ट्रव्यापी कार्यान्वयन हुआ, यानी कि पूरे राष्ट्र में, पूरे देश में उनको कैसे, उनकी क्या एक्टिविटीज़ हैं, क्या परफॉर्मेंस है, उन सबको कैसे किया जाएगा, इन सब के बारे में बताया गया। अब जो सैडलर आयोग था इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं। अब इनके फीचर्स क्या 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 हैं मेन मेन, तो उसके हम बारे में बात कर लेते हैं। इसमें क्या हुआ, जितने भी डिग्री कॉलेजेस थे और माध्यमिक माध्यमिक शिक्षा के सेपरेशन की सिफारिशों को सिफारिश की गई और विश्वविद्यालय के शिक्षकों के चयन के लिए एक विशेष चयन समिति का सुझाव दिया गया। कहने का मतलब ये है कि इसमें ये कहा गया जो भी डिग्री कॉलेज है और जो सेकेंडरी कॉलेजेस वगैरह हैं, तो उसमें जो इन लोगों को क्या कर दिया जाए, अलग-अलग कर दिया जाए, ठीक है, और जो हायर एजुकेशन है उसको अलग कर दिया जाए, यानी कि जो यूनिवर्सिटी के टीचर हैं हर एक का पैरामीटर अलग-अलग डिसाइड कर दिया गया, यानी कि उनकी क्वालिफिकेशन अलग-अलग प्रकार की होगी कि अगर कोई यूनिवर्सिटी में टीचर है तो यूनिवर्सिटी के टीचर के लिए ये एजुकेशन होनी चाहिए, और अगर कोई कॉलेज का है तो उसका ये होना चाहिए, और अगर कोई जो है इंटरमीडिएट या छोटे स्कूल में पढ़ा रहा है तो उसके टीचर्स के लिए अलग-अलग क्या कर दिया जाए, एक ऐसी कमेटी गठित करी गई, एक ऐसी कमेटी बनाई गई जिसमें उन सबका टीचर्स के सिलेक्शन की बात अगर की जाए, ठीक है, तो ये किसमें हुई, सैडलर कमीशन के अंतर्गत हुआ, ये डिसाइड किया गया। उसके बाद में इसमें इन्होंने ये भी बात कही, रिकमेंडेशन रखी कि जो पाठ्यक्रम है यानी कि जो सिलेबस है उसको दो प्रकार में डिवाइड किया गया। एक तो डिवाइड किया गया कि ऑनर कोर्स होना चाहिए, ऑनर्स कोर्स होना चाहिए और साथ दूसरे साथ ही साथ दूसरा एक होना चाहिए पास कोर्स होना चाहिए। तो ऑनर्स कोर्स का कोर्स का जो पाठ्यक्रम यानी कि जो उसका सिलेबस होता है वो काफ़ी टफ होता है, क्योंकि इसमें ये अपेक्षा की जाती है, उसमें ऐसा माना जाता है कि कोर्स करने के बाद छात्रों को कुछ विषयों में विशेषज्ञता यानी कि स्पेशल स्पेशलिटी जिसमें होनी चाहिए, यानी कि उसको एक्सपर्ट बनाने की कोशिश की जाती है। फाइनली ये हुआ डिसाइड कि जो इंडियन गवर्नमेंट थी उसने उन्होंने एक एक्ट बनाया जो कि 1919 के अंतर्गत शिक्षा को यानी कि एजुकेशन को एक प्रांतीय विषय यानी कि एक स्टेट जो है सब्जेक्ट बना दिया गया, एक प्रांतीय विषय बना दिया गया, जिससे कि क्या हुआ, शिक्षा प्रणाली में केंद्रीय सरकार के नियंत्रण को कम कर दी, कम किया जा सके। यानी कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो होल्ड था, जो कंट्रोल था इन सभी जो है प्रांत के ऊपर, ठीक है, उन सबसे उनको क्या कर दिया गया, बिल्कुल फ्री कर दिया गया। अच्छा, एक और इम्पोर्टेंट बात, ये जितने भी कमीशंस मैंने आपको बताए ये सारे हमारे क्या थे, कब के थे, स्वतंत्रता से यानी कि जो इंडिपेंडेंस से पहले की थी। अब जिन कमीशंस के बारे में आपको बताने जा रहे हैं वो सब इंडिपेंडेंस के बाद की है, ठीक है, यानी कि हायर एजुकेशन आफ्टर इंडिपेंडेंस, स्वतंत्रता के बाद हायर एजुकेशन का कैसे डेवलपमेंट हुआ, कौन-कौन से आयोग, नए आयोग बने, उनके बारे में हम बात करेंगे। तो जिसमें सबसे पहले आता है यूनिवर्सिटी Education Commission, जो कि आया था 1948 में। यूनिवर्सिटी Education Commission को हम राधाकृष्णन आयोग के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि क्या हुआ, जब देश ने स्वतंत्रता प्राप्त कर ली यानी कि जब वो उसको फ्रीडम मिल गई थी, तो हमारे सामने बहुत सारी जो है मतलब चुनौतियाँ थीं, जिनका सामना करने के लिए हमें शिक्षित होना, हमें सुदृढ़ शिक्षा व्यवस्था का होना बहुत ही आवश्यक था, जिसके लिए सरकार ने, जो गवर्नमेंट थी उस समय डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी की अध्यक्षता में एक आयोग, एक कमीशन को इस्टेब्लिश किया गया, जिसका कार्य क्षेत्र क्या था, जिसका काम कर, जिसका जो मेन काम था वो ये था कि भारतीय विश्वविद्यालय शिक्षा व्यवस्था की समस्याओं यानी कि एजुकेशन की फील्ड में क्या-क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, वर्तमान परिस्थितियों का अध्ययन करना, उसमें कौन कौन से चेंजेस करने हैं और इन फ्यूचर किन प्रकार की आवश्यकताओं की के अनुसार उनको किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ जाएगी, उन सब के बारे में स्टडी करना, उन सब के बारे में उन सबको मैनेज करना, ये सारा कार्य किसका हो गया था? ये इसी का कार्य हो गया था जो एक कमेटी बनाई गई। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ये कौन थे? ये बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के पूर्व उप कुलपति रह चुके थे तथा बाद में इनको क्या किया गया, भारत के दूसरे राष्ट्रपति भी बने। आयोग ने न केवल उच्च शिक्षा के बारे में सुझाव दिए बल्कि ये भी बताया कि माध्यमिक शिक्षा हमारी शिक्षा व्यवस्था की सबसे कमज़ोर कड़ी है। इसमें क्या किया जाए, तुरंत जो है क्या किया जाए, चेंजेस किया जाए। आयोग ने दस की बजाय बारहवीं वर्ष की, यानी कि इन्होंने कहा कि हाई स्कूल के बाद ही वो यूनिवर्सिटी में बच्चा जो है अपना एडमिशन ना ले। कहने का मतलब उनका ये था कि हाई स्कूल तक की बच्चा जो है वो क्या होता है, वो बहुत ही इनमेच्योर होता है। तो उनका कहना ये था कि हाई स्कूल के बाद बच्चा पहले इंटर करे और इंटर तक की, क्योंकि जब बच्चा इंटर करता है तो इंटर तक आते आते उस वो जो है उसका जो बच्चे का जो मेंटल लेवल होता है वो भी क्या हो जाता है, पूरा मैच्योर हो जाता है। तो इनका यही कहना था कि जो भी बच्चा यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले तो वो इंटर पास करने के बाद बच्चा क्या है, वो यूनिवर्सिटी में क्या करे, अपना एडमिशन ले, ना कि हाई स्कूल के बाद। तो इस आयोग ने विश्वविद्यालय यानी कि यूजीसी की स्थापना की और इस इसकी जब स्थापना की गई तो इसके अंतर्गत माध्यमिक शिक्षा तथा उच्च शिक्षा यानी कि जो सेकेंडरी एजुकेशन और हायर एजुकेशन के इनके इनको जो है एक करने की बात की गई। ठीक है, इससे फिर क्या हुआ, कमीशन ने एक अखिल भारतीय शिक्षा आयोग समिति का गठन किया। इस आयोग ने ग्रामीण विश्वविद्यालय यानी कि गांव में भी एक यूनिवर्सिटी स्थापित करने के लिए अपने रिकमेंडेशन रखी। अब जो उसके बाद में जो तीसरा एक दूसरा आयोग आया है जिसका नाम था सेकेंडरी Education Commission, जिसको हम माध्यमिक शिक्षा आयोग के नाम से भी जानते हैं, जिसको और उसके अलावा माध्यमिक शिक्षा आयोग जिसको हम मुदालियर शिक्षा आयोग के नाम से भी जानते हैं। मुदालियर शिक्षा आयोग या फिर माध्यमिक शिक्षा आयोग, ये दोनों ही एक ही चीज़ है। माध्यमिक शिक्षा के ढांचे में सुधार के लिए डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदालियर की अध्यक्षता में 1952 में माध्यमिक शिक्षा आयोग की स्थापना की गई थी। क्योंकि इसकी स्थापना करने वाले मुदालियर जी थे तो इन्हीं के नाम पे, इन्हीं के नाम पे ही इस आयोग का नाम भी रखा गया। इस आयोग ने ही सबसे पहले तीन वर्ष का यानी कि थ्री इयर्स का माध्यमिक और फोर इयर्स का उच्च प्रणाली, उच्च शिक्षा प्रणाली यानी कि हायर एजुकेशन सिस्टम के का एक रिकमेंडेशन दिया था।
इस आयोग ने बहुत सारे मल्टीपर्पज़ स्कूलों और व्यावसायिक यानी कि जो वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर्स इनको स्थापित करने के लिए, उनको स्टैब्लिश करने के लिए भी अपनी रिकमेंडेशन दी। इसने कहा कि ऑब्जेक्टिव टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं इस मेथड का यूज़ करना चाहिए जब हम एग्ज़ाम में, ठीक है। उसके अलावा इन्होंने एक बात ये भी कही कि जो हम नंबर्स प्रोवाइड करते हैं, हम नंबर प्रोवाइड ना करके बल्कि इनको एक ग्रेडिंग सिस्टम का जो है इसकी भी सलाह यानी कि इसके भी, इसके बारे में भी किसने रिकमेंड किया था, माध्यमिक शिक्षा आयोग ने ही कहा कि बच्चों को उनका संख्यात्मक अंक ना दे करके यानी कि उनको नंबर्स ना दे करके उनको एक ग्रेड प्रोवाइड किया जाए। उसके अलावा हाई तथा हायर लेवल की जो है, हायर सेकेंडरी लेवल की जो एजुकेशन है उसके सिलेबस में कुछ विषय जैसे कुछ मेन सब्जेक्ट होने चाहिए, जैसे कि गणित, मैथ है, जीके है, आर्ट है, म्यूज़िक है, इन सबको क्या कर दिया जाए, कंपलसरी कर दिया जाए। ये सारी जो फीचर्स हैं यानी कि ये सारी विशेषताएँ किसके अंतर्गत आई थी, ये सारी मुदालियर एजुकेशन के अंतर्गत आई थी, यानी कि माध्यमा, माध्यमिक शिक्षा आयोग यानी कि सेकेंडरी Education commission, जो कि कब आया था, 1952 में। इसको बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा। अब इसके बाद में देखिए, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि जो मेन मेन कमीशंस हैं मैं उन्हीं के बारे में आपको बता रही हूँ। तो जो नया, एक नया कमीशन इसके बाद में क्या आया, जैसे कि राष्ट्रीय शिक्षा आयोग। देखिए इससे भी एग्जाम में क्वेश्चन हर बार पूछे जाते हैं, जिसको हम न, जो है कोठारी कमीशन के नाम से भी जानते हैं। राष्ट्रीय शिक्षा आयोग, नेशनल Education commission, जिसको हम किसके नाम से जानते हैं, कोठारी कमीशन के नाम से भी जानते हैं। इसको फ्रीडम के बाद भारत में, स्वतंत्र भारत में शिक्षा की समस्याओं पर विचार करने के लिए, यानी कि एजुकेशन सिस्टम में कौन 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 सी प्रॉब्लम्स हैं उन पे विचार विमर्श करने के लिए 1948 में यूजीसी यानी कि यूनिवर्सिटी कमीशन ने क्या, या यूनिवर्सिटी कमीशन यानी कि राधा कृष्णन कमीशन की नियुक्ति की गई। फिर उसके बाद में क्या हुआ, माध्यमिक शिक्षा के लिए मुदालियर कमीशन का, कमीशन का आ, उसको स्टैब्लिश किया गया 1955 में तथा 1964 एवं 1966 में भारत की केंद्रीय सरकार ने, ये भारत की जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी उसने शिक्षा प्रणाली यानी कि जो एजुकेशन सिस्टम था उसको एक नया रूप देने के लिए एक नई समिति का गठन किया, जिसका नाम रखा गया राष्ट्रीय शिक्षा आयोग यानी कि नेशनल Education commission. इसमें कुल कितने मेंबर थे, सत्रह मेंबर थे, सेवनटीन मेंबर्स थे, जिसमें से छः जो थे वो विदेशी थे यानी कि फॉरेनर्स थे, और इसके अलावा एक वर्किंग ग्रुप भी बनाया गया। इस आयोग को भारत के शिक्षा इतिहास में आज भी सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है।
इस आयोग के इस आयोग को शिक्षा और राष्ट्रीय विकास यानी कि education and national development report के नाम से भी जाना जाता है। इसके जो मेन फीचर्स हैं वो क्या है? वो ये थे कि ये शिक्षा, विज्ञान और तकनीकी में सुधार करना, राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली का विकास करना, धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्र की शिक्षा पर पर ध्यान देना, शिक्षा में गुणवत्ता का विकास करना, यानी कि जो हमारा एजुकेशन हो वो कैसी होनी चाहिए, क्वालिटेटिव होनी चाहिए। शिक्षा का जो लेवल है उसको उसको डेवलप करना। आयोग ने एक रिसर्च रिपोर्ट तैयार की जिसके निरीक्षण एवं साक्षात्कार तथा प्रश्नावली जैसी विधियाँ अपनाई जाएँ। यानी कि आयोग ने कहा, जो यूजीसी जैसे बोलता है कि आयोग ने कहा कि इसके लिए एक रिसर्च रिपोर्ट तैयार की जाए, की जानी चाहिए, जिसका आधार क्या होना चाहिए, ऑब्जर्वेशन होना चाहिए, इंटरव्यू होना चाहिए, साथ ही साथ एक क्वेश्चनर प्रणाली का भी, मेथड का भी यूज़ करना चाहिए। ये इसकी मुख्य बातें थी। उसके अलावा इसने एनसीईआरटी, एनसीईआरटी को को अपना भार सौंपा। उसके अलावा इसने एक सेंट्रल एजुकेशन सलाहकार बोर्ड को इस्टेब्लिश किया, कुछ अपने जो है अधिकार वगैरह दिए। शिक्षा को, एजुकेशन को राष्ट्रीय महत्व का एक विषय माना जाए, इसके लिए राष्ट्रीय सरकार ने नेशनल एजुकेशन एजुकेशन नीति, साथ ही साथ तीन वर्ष की डिग्री कोर्स और चार वर्ष का ऑनर्स डिग्री कोर्स, इसका प्रस्ताव रखा गया। साथ ही साथ ही साथ इन्होंने हायर एजुकेशन की गुणवत्ता में यानी कि उसकी क्वालिटी में किस प्रकार से हम और सुधार ला सकते हैं, किस प्रकार से इंडियन एजुकेशन सर्विस को स्टार्ट करने के इसके बारे में अपने सुझाव वगैरह दिए। और साथ ही साथ इन्होंने कहा कि केंद्र सरकार केंद्र सरकार घरेलू उत्पाद का छः परसेंट शिक्षा पर खर्च किया जाना चाहिए, ये भी इनकी एक रिकमेंडेशन थी। इन्होंने कहा कि जो स्टेट गवर्नमेंट है वो भी अपने बजट का छः प्रतिशत भाग जो है वो क्या करेंगे, यानी कि सिक्स परसेंट भाग जो है वो इस पर एजुकेशन पर खर्च करेंगी। ये जो प्रस्ताव रखा गया था ये केंद्रीय और राज्य सरकार दोनों के लिए ही इक्वल इक्वल था। साथ ही साथ जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी और जो स्टेट गवर्नमेंट थी, इन दोनों ने ही उच्च शिक्षा पर तथा राज्य सरकार प्राथमिक एवं माध्यमिक शिक्षा पर ध्यान देगी। ये सारी रिकमेंडेशंस, ये सारी ज़रूरी ज़रूरी बातें थी जो इस आयोग के अंतर्गत अपनाई गईं। कुछ विशिष्ट यानी कुछ स्पेशल यूनिवर्सिटीज़ में शिक्षा के कार्यक्रमों के लिए शिक्षा विभाग यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन को स्थापित किया गया। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि एक कॉम्प्रिहेंसिव कॉलेज होना चाहिए जिसमें जिसमें लोगों को क्या दिया जाए, एक एजुकेशन ट्रेनिंग प्रोवाइड की जानी चाहिए, उसकी स्थापना की जानी चाहिए। साथ ही साथ जो प्राइमरी, माध्यमिक यानी कि सेकेंडरी एंड हायर लेवल की जो एजुकेशन है उसके लिए एक न्यूनतम योग्यता यानी कि एक कम से कम क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए इन सभी लोगों के लिए, ये सब चीज़ें डिसाइड की गई। अब इसमें जो प्राइमरी एजुकेशन थी, प्राइमरी एजुकेशन यानी कि इसके में टीचिंग के लिए सेकेंडरी स्कूल कोर्स के साथ साथ दो साल का यानी कि टू ईयर का आपके पास ट्रेनिंग ट्रेनिंग होनी चाहिए। साथ ही साथ एक्सपीरियंस होना चाहिए माध्यमिक में यानी कि सेकेंडरी एजुकेशन में। सेकेंडरी एजुकेशन में इन्होंने बोला कि जो भी टीचर होगा उसको कम से कम ग्रेजुएट होना बहुत ज़रूरी है, साथ ही साथ उसको कम से कम एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, जिसको बाद में पहले एक साल था, बाद में दो वर्ष का कंपलसरी कर दिया गया। अब अगर आपको हायर लेवल में एजुकेशन पढ़ाना है तो उसके लिए इन्होंने कह दिया कि अगर हायर एजुकेशन पढ़ानी है हायर लेवल के लिए, तो उसके लिए लोगों का एमएड होना यानी कि टीचर के लिए एमएड होना बहुत ही ज़रूरी कर दिया गया। साथ ही साथ अध्यापक जो टीचर्स थे उनके लिए अलग-अलग जो है भाई जिस प्रकार से इन्होंने इसको कैटेगराइज किया था टीचर्स के लेवल को, तो उसी प्रकार के उनकी एजुकेशन, उनकी क्वालिफिकेशन के अनुसार उनका जो वेतन होगा, उनकी जो सैलरी होगी वो भी डिसाइड की गई। ये सारे ही कार्य किसके अंतर्गत किए गए? ये सारे कार्य नेशनल Education Commission के अंतर्गत किए। I hope आपको ये सारे कमीशन समझ में आ गए होंगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा है ये ज़रूर से ज़रूर बताएँ। आपका फीडबैक मेरे लिए एक मोटिवेशन का काम करता है, तो प्लीज़ आपको वीडियो कैसा लगा है ज़रूर से ज़रूर बताएँ और जो है वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करें। Thank you.